Hello friends, thank you very much for watching this video. Hypnosis क्या है? क्या हम इसे लर्न कर सकते हैं? ये किस तरह से हमारे अंदर या हमारे मस्तिष्क के अंदर काम करती है? ये सारी जानकारी आज आपको इस वीडियो में मिलेगी। कई बार लोग मुझसे अपेक्षा करते हैं, मुझसे पूछते हैं, क्योंकि मैं न्यूरो लिंग्विस्टिक प्रोग्रामिंग सबकॉन्शियस री इम्प्रिंटिंग का लाइफ कोच हूँ, लोगों को ट्रेनिंग देता हूँ और ट्रेनिंग के दौरान लोगों की ये क्वेरी आती है कि hypnosis क्या है, ये किस तरह से काम करती है। आपका भी यही सवाल अगर है कि hypnosis के बारे में आप जानना चाहते हैं तो ये वीडियो आप अंत तक देखें। एक एक पॉइंट आपको क्लियर करेगा कि hypnosis किस तरह से काम करती है, कौन लोग हमें हिप्नोटाइज कर लेते हैं और किस तरह से hypnosis अपनी प्रक्रिया हमारे मस्तिष्क के अंदर पूरी करती है। शुरू करने से पहले मैं आपसे ये भी कहूँगा कि अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लीजिएगा, बेल आइकन को ऑन कर लीजिएगा ताकि आपको सभी यूज़फुल वीडियोज़ की जानकारी समय से मिलती रहे। Hypnosis क्या है फ्रेंड्स? कई बार आपकी धारणा इस वर्ड के लिए ठीक नहीं बनी हुई है। बहुत सारे लोग इमीडिएटली hypnosis के नाम से कई बार डर, डर जाते हैं। ऐसा लगता है कि हिप्नोटिस्ट नाम आते ही ऐसा लगता है कि कोई ऐसा व्यक्ति है जो हमें पूरी तरह से अपने वश में कर लेगा और जो भी वो कहेगा चाहेगा वही हम करते रहेंगे। कई बार जब मैं लोगों से पूछता हूं कि hypnosis के बारे में आपका मीनिंग क्या है, तो बस उनके पास दो तीन शब्द होते हैं कि किसी को वश में करना, वशीकरण या सम्मोहन करना, सम्मोहित कर लेना। लेकिन इसके परे क्या है इसकी जानकारी उन्हें नहीं होती। यही कारण है कि वो अधूरी जानकारी की वजह से इस शब्द से कई बार डरने लगते हैं। ऐसा यहाँ पर कुछ भी नहीं है। क्या आपको कोई भी हिप्नोटाइज कर सकता है? जी हाँ, अगर आपकी इसमें कंसेंट है, अगर आप चाहते हैं तो। अगर आप नहीं चाहते हैं तो कोई भी आपको हिप्नोटाइज नहीं कर सकता है। पहली तो बात ये समझ लीजिएगा। दूसरी बात ये समझ लीजिएगा कि hypnosis क्या है, इसे समझने के लिए आपको एक प्रोसेस को समझना होगा। हमारे पास दो माइंड है, एक है कॉन्शियस माइंड, एक है अनकॉन्शियस माइंड। कॉन्शियस माइंड हमारा सभी विश्लेषण करने के लिए बना है, जिसको आप लॉजिक्स कहते हैं, जिसको आप एनालिसिस कहते हैं, यानी कि वो हमारा एनालिटिकल माइंड है। कोई भी इंफॉर्मेशन जब भी हमें मिलती है वो हमेशा उसमें एक एनालिसिस करने के लिए बना है, उसमें तर्क वितर्क करने के लिए बना है। लेकिन ये काम कभी भी हमारा सबकॉन्शियस नहीं करता। वो जो भी उसको दिया जाता है उसे रख लेता है। अगर इस वक्त दिन है और आप अपने सबकॉन्शियस को कहें कि रात है तो वो रात ही मानने के लिए तैयार हो जाएगा। लेकिन आपका जो कॉन्शियस माइंड है वो एकदम मना करेगा और वो कहेगा नहीं नहीं ये झूठ है, दिन है अभी, अभी रात नहीं है। यानी कि तर्क और वितर्क कौन सा माइंड करता है? आपका कॉन्शियस माइंड। लेकिन खास बात यह है फ्रेंड्स कि जितनी भी इंफॉर्मेशन आपको मिलती है वो सारी की सारी कॉन्शियस माइंड को पहले मिलती है। वो तर्क वितर्क के एक आ, कह सकते हैं कि फिल्टर से चीज़ों को नापता है और उसके बाद ही वो सबकॉन्शियस को देता है, अगर कोई मतलब की चीज़ है तो। अगर वहाँ पर कॉन्शियस माइंड का कोई डाउट आ जाता है, वो उसको लाइक नहीं करता इन्फॉर्मेशन को, तो वो इन्फॉर्मेशन आपके सबकॉन्शियस तक नहीं जाती। आप यूँ समझिए इसको साधारण भाषा में कि आप, आपका एक मित्र है, वो एक बड़े से घर में रहता है और आप चाहते हैं कि आप उसको एक पत्र, उसको एक लेटर देकर आ जाएं। लेकिन गड़बड़ ये हो गई कि उसके गेट के पास, उसके गेट पर आज एक बड़ा सा डॉग, कुत्ता बैठा हुआ है और ये एक वॉच डॉग है, ये बहुत खतरनाक है। जैसे ही आप अंदर जाने की कोशिश करते हैं ये भौंकने लगता है। अब आप बिल्कुल इस सिचुएशन को यही समझ लीजिएगा कि ये जो वॉच डॉग है ये आपका कॉन्शियस माइंड है। जब तक ये सतर्क रहेगा ये इंफॉर्मेशन को अंदर जाने नहीं देगा, यानी कि आपको अलाउ नहीं करेगा कि आप अपने मित्र को वो लेटर दे दें। तो आप क्या करते हैं, आप एक काम करते हैं कि आप कुछ ऐसा तरीका निकालते हैं कि आप इस वॉच डॉग को एंगेज कर लें। आप उसको आ, मीट का टुकड़ा देते हैं, आप उसके साथ बातें करते हैं, आप उसके साथ रैपो एस्टेब्लिश करते हैं और जैसे ही वो आपको पहचान लेता है तो आप अंदर चले जाते हैं। बिल्कुल यही hypnosis है। hypnosis में हम क्या करते हैं कि जो हमारे पास तर्क वितर्क वाला कॉन्शियस माइंड है, जो हमारी चेतना है, उसे हमें बाईपास करना होता है और उसे बाईपास करने के बाद जो भी आप इंफॉर्मेशन रखना चाहते हैं आप अपने माइंड में रख सकते हैं। यानी कि आपने वॉच डॉग को एक बार पूरी तरह से एंगेज कर दिया किसी मीट के साथ, किसी और चीज़ के साथ, और अब आपके लिए रास्ता तैयार हो गया। आप अपने मित्र के साथ मिले, आपने अपना लेटर, अपनी इंफॉर्मेशन उसे दे दी और वापस आ गए। तो जो यहाँ पर आपका मित्र है वो आपका subconscious mind है और जो वॉच डॉग है वो आपका कॉन्शियस माइंड है। बस इतनी सी बात है। यानी कि hypnosis को अगर आप सिंपल शब्दों में समझें तो आप अपने कॉन्शियस माइंड को बाईपास करते हुए अनकॉन्शियस में जाते हो और इसके लिए सोना जरूरी नहीं होता, इसके लिए बेहोशी जरूरी नहीं होती। आप कई बार आंख खुले रखते हैं। कई बार आपने देखा होगा कि जब आप गाड़ी चलाते हैं किसी हाईवे पर और आपको लगता है कि आप 10, 15, 20 किलोमीटर निकल गए हैं, अचानक आप अपने बगल वाले से पूछते हैं यार फलां रेस्टोरेंट कब आएगा, और वो बताता है वो तो बहुत पीछे चला गया। तो जब वो रेस्टोरेंट आपके बगल से गुजरा तो उस वक्त आप क्या सो रहे थे? नहीं, आप पूरी तरह से जागे हुए थे। पर उस वक्त आपका कॉन्शियस माइंड बाईपास हो गया और वो इन्फॉर्मेशन आपके माइंड में नहीं गई, कोई और इन्फॉर्मेशन वहां पर जा रही थी।
यही काम बिल्कुल हमारे हीलर किया करते थे। जब hypnosis का जन्म हुआ उस समय हमारे पास ज़्यादा मेडिसिन नहीं थी और उस समय हमें यह भी मालूम था कि जितनी भी हमारी बीमारियां हैं वो हमारे माइंड से शुरू होती हैं। अगर हमारे माइंड में बीमारियों को रखने वाले पैटर्न को हटाना सीख लें हम और वहाँ पर हेल्थ के पैटर्न को डालना सीख लें तो हमारे हीलर के लिए ये काम बहुत आसान हो जाता था। और आप ये आज भी जानते हैं कि मेडिकल साइंस जान चुकी है कि जितनी भी हमारी बीमारियां हैं वो हमारे कॉन्शियस माइंड में पड़े हुए पैटर्न हैं। अगर हम उन पैटर्न को रिप्लेस कर दें नए पैटर्न के साथ तो हमारी बीमारियां यू टर्न लेना शुरू कर देती हैं। हमारे हीलर्स को इस, इस चीज़ का पता था, पर हमारे हीलर अगर एक आदमी को ये कहें कि तुम अब पूरी तरह से ठीक हो, तुम ठीक हो, तुम ठीक हो, तो उसका माइंड कहेगा नहीं नहीं मैं ठीक नहीं हूँ, क्योंकि तर्क वितर्क और अब वो कुतर्क भी करेगा कि नहीं मैं ठीक नहीं हूँ, मैं तो बीमार हूँ, तुम कैसे कह सकते हो कि मैं ठीक हूँ। तो जो अगर हीलर उसे कह रहा है कि तुम ठीक हो, ये इन्फॉर्मेशन उसके माइंड में गहराई में जा ही नहीं रही, क्योंकि यहाँ पर जो एनालिटिकल माइंड है उसने दरवाज़ा बंद कर दिया है। इसलिए ज़रूरत पड़ी हमारे हीलर्स को कि वो एक ऐसा तरीका निकालें कि वो कॉन्शियस माइंड को किसी तरह से एंगेज कर लें और वो अपनी भाषा के द्वारा, किसी एक्टिविटी के द्वारा, किसी और रिचुअल के द्वारा हमारे कॉन्शियस माइंड को बेसिकली बाईपास कर लेते थे और अपनी इंफॉर्मेशन को हमारे माइंड के अंदर रख देते थे। इंफॉर्मेशन क्या होती थी? अगर आप हील्ड होना चाहते हैं तो बस ये इंफॉर्मेशन होती थी कि आप पूरी तरह से हील हो रहे हो, आपकी बीमारी समाप्त हो रही है और आप पूरी तरह से हेल्दी, एनर्जेटिक, यंग हो रहे हो। अगर यही इंफॉर्मेशन पैसे के लिए रखनी है तो वो रख देते हैं कि आप अमीर हो रहे हो। अगर वहाँ पर सफलता के लिए रखनी है तो आप सफल हो रहे हो। लेकिन सबसे बड़ा जो चैलेंज था वो ये था कि कॉन्शियस माइंड को कैसे हम पूरी तरह से बाईपास कर लें, उसे शांत कर लें, वो अपना ऑब्जेक्शन ना क्रिएट करे। इसी का नाम hypnosis है। इतनी सी बात अगर वो आपको समझ में आ गई तो इसमें कहीं भी कोई डरने वाली बात नहीं है। लेकिन जैसे जैसे हम 21वीं शताब्दी में आए, अब हमें यह भी पता चलने लगा कि हम इस hypnosis को एक बहुत मैजिकल टूल की तरह प्रयोग कर सकते हैं। जी हाँ, और इसे बहुत सारे लोग ऑलरेडी यूज कर रहे हैं, आपके ऊपर भी और मेरे ऊपर भी। मैं आपको बताऊं, जितनी भी कंपनीज हैं, जितने भी ऑर्गेनाइजेशंस हैं, जब भी वो आपको कोई प्रोडक्ट बेचते हैं और वो जो विज्ञापन बनाते हैं वो पूरी तरह से हमें हिप्नोटाइज कर लेता है। हम सोते भी नहीं हैं, हम सुनते रहते हैं, हम गाड़ी भी चलाते रहते हैं, पर वो अपना प्रोडक्ट हमारे माइंड के अंदर इम्प्लांट कर देते हैं। और जब वो प्लांट करते हैं, वहाँ पर एक खास बात और भी होती है जो मैं आपके साथ शेयर करना चाहता हूँ कि वो इस तरह से इंफॉर्मेशन को रख देते हैं कि उस समय आपके बाकी सोचने की शक्ति को वो इस तरह से प्रयोग करते हैं कि आप ना लगा पाएं।
जैसे एक कोल्ड ड्रिंक का एग्जाम्पल के लिए एक कोल्ड ड्रिंक का एक ऐड आता है कि ठंडा मतलब, और इमीडिएटली आपको एक वर्ड याद आ जाता है। और ठंडा मतलब तो बहुत सारी चीज़ें हो सकती हैं। ठंडा मतलब तो बर्फ भी हो सकता है, ठंडा मतलब तो दिसंबर भी हो सकता है, ठंडा मतलब तो हिल स्टेशन भी हो सकता है, ठंडा मतलब तो कश्मीर भी हो सकता है। पर इमीडिएटली आप देखेंगे कि जैसे ही आपको एक आवाज़ सुनाई देगी ठंडा मतलब, अब आपकी बाकी ऑप्शंस आपके दिमाग में नहीं आ रही है। यानी कि आपके सबकॉन्शियस के अंदर ये इंफॉर्मेशन इस तरह से रखी गई है कि बाकी ऑप्शंस वहां ना हो। तो ये कितना इफेक्टिव टूल हो सकता है आपके लिए। इन्हें कौन लोग प्रयोग कर रहे हैं? आज सभी विज्ञापन कंपनी इनको प्रयोग कर रही हैं। जितने भी नेत्र, नेता हैं पॉलिटिकल फील्ड में, वो अपनी बातों को, अपने नारे को, अपने जो उनके कह सकते हैं वायदे हैं, वो इसी लैंग्वेज से हमारे माइंड के अंदर रखते हैं। ये आपको सोचना होगा। इवन आपके जितने भी अच्छे टीचर्स हैं, जब वो अपनी बात आपके दिमाग में रखते थे और आपको याद हो जाती थी, वो बेसिकली वही hypnosis थी। इसे हम ट्रांस भी कहते हैं, यानी कि एक ऐसी स्टेट में आ जाना जहां पर हम चीज़ों को लर्न कर रहे हैं, जो भी वो हमें लर्न करवा रहा है। और ये चीज़ें तो हमारे पेरेंट्स भी करते थे। कई बार आपने देखा नहीं कि वो आपको समझाने के लिए, हमें समझाने के लिए एक कहानी का प्रयोग करते थे, और कहानी के साथ साथ हम जुड़ते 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 उनकी बात को मान लेते थे। यही hypnosis है। बेसिकली आप hypnosis को एक सेंटेंस में ले सकते हैं कि ये एक स्टेट ऑफ माइंड है जिसके द्वारा आप उस लर्निंग को लेने के लिए तैयार हैं जो लर्निंग सामने वाला दे रहा है, और ये आपके ऊपर है। आप चाहें इस लर्निंग को नकार भी सकते हैं और आप चाहें ले भी सकते हैं। सवाल है कि क्या इसे आप भी प्रयोग कर सकते हैं? मेरा कहना है बिल्कुल कर सकते हैं। और अभी भी आप इसे यूज कर रहे हैं जिसका आपको पता नहीं है। अभी भी तो आप बहुत सारे लोगों को अपनी बात मनवा लेते हैं, जबकि वो तर्क के हिसाब से, जबकि वो लॉजिक के हिसाब से उस, उस बात पर ऑब्जेक्शन आ सकता था, लेकिन वो लोग आपकी बात मान लेते हैं। जब वो लोग बात आपकी मान रहे हैं, भले ही वो आपका स्पाउस हो, आपके बच्चे हो, आपके पेरेंट्स हो, आपके फ्रेंड्स हो, याद रखिएगा उसी ट्रांस में है जिसको आप hypnosis कहते हैं। So hypnosis is just a way of communication. इससे कभी भी आपको ना तो डरना है, ना ही इसमें कोई डरने वाली बात है। ये एक पॉजिटिव स्टेट है, a state where you can learn the things. So hypnosis is just the state of mind where you can learn the things जो आप सीखना चाहते हैं, और वो लर्निंग भी डीप डाउन आपके माइंड में आकर सेटल होने के लिए तैयार है। So it is just a magical thing. आशा है कि इस वीडियो में आपको hypnosis क्या है इसके बारे में पता चला और आपको ये जानकारी पूरी भी लगी होगी, और आपको ये भी पता चल गया होगा कि अब आपको hypnosis या हिप्नोटिस्ट के नाम से कोई भी डरने की ज़रूरत नहीं है। ये एक पॉजिटिव वर्ड है और इसको आप भी प्रयोग कर सकते हैं, बशर्ते कि इसकी कुछ टेक्निक्स आप सीख लें। इसे कोई भी सीख सकता है।
अगर आपको ये वीडियो पसंद आई तो आप इसे लाइक भी करिएगा, शेयर भी करिएगा और बाकी वीडियोज़ के लिए, बाकी विजुअलाइजेशन के लिए इस वक्त आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाकर उन वीडियोज़ और उन विजुअलाइजेशंस के लिंक क्लिक कर सकते हैं और अपनी लाइफ को बेहतर कर सकते हैं। Thank you very much, take care.